एक शर्मनाक घटना सामने आई है।
क्योंकि ये जो घटना है ना ये मेरे अपने मेरे अपने खेत की घटना है।
जी।
मेरे घर से और जो ये घटना हुई है उसकी दूरी मात्र 50 मीटर की दूरी है साहब।
जी।
50 मीटर की दूरी पे और ये दरिंदे इनकी हिम्मत देखिए आप। इन लोगों की आप हिम्मत देखिए कि मेरे घर के पास मेरा चाहे किसी का किसी के घर, ये तो घर के अंदर घुसने वाली बात हो गई है कि ये घर के अंदर तक घुस गए हैं।
हर कोई हैरान है जिसको भी पता लग रहा है वही लोग इस घटना को लेकर के शर्मिंदा महसूस कर रहे हैं।
बड़ी ही शर्म और इतनी बुरी हम कह नहीं सकते कि हमारे गांव में ये पहली बार ऐसी घटना हुई है।
जी।
इन लोगों ने बहुत ही गलत काम किया है।
हम्म हम्म।
हमारे पड़ोस की एक बच्ची को ठा करके सिरसों में ले गए, उसके साथ बलात्कार करने की कोशिश की इन्होंने।
जी।
तो वो आई थी दुकान में, दुकान से कुछ सामान लेके और वो वापस जा रही थी और उनके लड़का मिल गया, वहाँ खड़ा था मोटरसाइकिल लेके, तो उसको सिरसों में उठा ले गए।
जी। हम्म हम्म। जी। हम्म।
उस।
हमने बड़ी मुश्किल से ये दो घंटों में 25-30 किलो का हमने पूरे परिवार ने लेडीज़ों तक हमारे पहुंच गई थी वहाँ खेतों में।
जी।
हमने जो कुएं बन रहे थे, हमारे ट्यूबवेल है, उनकी कोटड़ी के ऊपर हमने खड़े होकर के सबने निगरानी रखी।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
करीब हमने 30-35 किलो का घेराव करके ये बड़ी मुश्किल से दो घंटे में एक लड़का पकड़े गया।
जी। जी।
अपराधी मैन है, उसके एक लड़का है, एक लड़की है।
जी।
इसको खुद से कुछ शर्म आनी चाहिए थी। हम तो इस इस सदमे में है कि हम क्या मुंह दिखाएं, पड़ोसी गांव में हमारी बदनामी हो रही।
नमस्कार, आप देख रहे हैं State News Haryana और मैं हूं अमित अमन। एक शर्मनाक घटना सामने आई है और घटना है रेवाड़ी जिले के गांव की और साथ ही में महेंद्रगढ़ का एक लगता हुआ गांव है, उसकी उन दोनों के बीच की घटना है और वहां पे नाबालिग बच्चियों के साथ में रेप करने की कोशिश की गई है और इस घटना से पूरा इलाका स्तब्ध है और हर कोई हैरान है जिसको भी पता लग रहा है वही लोग इस घटना को लेकर के शर्मिंदा महसूस कर रहे हैं और उसी घटना के लिए आज हम मौजूद हैं महेंद्रगढ़ के ही कपूरी गांव के अंदर। और चलिए जो लोग यहाँ पे मौजूद हैं इनसे जान लेते हैं कि आखिर जो घटना है वो क्या थी और क्या कुछ उस घटना के अंदर हुआ है। सब अपना नाम बताएं पहले तो।
करण सिंह चौहान।
करण सिंह जी, क्या हुआ, क्या घटना है?
बड़ी ही शर्म और इतनी बुरी हम कह नहीं सकते कि हमारे गांव में ये पहली बार ऐसी घटना हुई है।
जी।
इन लोगों ने बहुत ही गलत काम किया है।
हम्म हम्म।
हमारे पड़ोस की एक बच्ची को ठा करके सिरसों में ले गए, उसके साथ बलात्कार करने की कोशिश की इन्होंने।
जी।
फिर उस बच्ची ने आवाज़ लगाई तो हमारे बच्चे ने सुनाई दी, हमारे बच्चे गए हमारे यहाँ से, और ये बच्चे छोड़ के जो ये थे अपराधी, ये छोड़ के सिरसों में भाग गए।
जी। हम्म हम्म। जी।
हमने बड़ी मुश्किल से ये दो घंटों में 25-30 किलो का हमने पूरे परिवार ने लेडीज़ों तक हमारे पहुंच गई थी वहाँ खेतों में।
जी।
हमने जो कुएं बन रहे थे, हमारे ट्यूबवेल है, उनकी कोटड़ी के ऊपर हमने खड़े होकर के सबने निगरानी रखी।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
करीब हमने 30-35 किलो का घेराव करके ये बड़ी मुश्किल से दो घंटे में एक लड़का पकड़े गया।
जी। जी।
इसने सारे नाम बताए कि तेरे पास कौन कौन थे, तेरे साथ कौन कौन थे।
हम्म हम्म हम्म।
तो ये बहुत ही शर्मनाक घटना है हमारे गाँव के लिए।
जी बिल्कुल बच्ची की उम्र क्या रही होगी?
बच्ची की उम्र करीब करीब आठ नौ दस साल के दस से नीचे नीचे ही है।
हम्म हम्म।
बहुत ही नाबालिग बच्ची थी छोटी सी। उस एक उसके साथ छोटी बच्ची थी चार पाँच साल की।
हम्म हम्म।
तो बहुत ही शर्मनाक घटना है ये हमारे
बिल्कुल बहुत बड़ी बात है और घटना इतनी शर्मनाक है कि लोग बताते हुए भी शायद शर्मिंदा हो जाएँ लेकिन करने वाले शर्मिंदा नहीं है ये उससे भी बड़ी जो बात है वो है। सर क्या कहेंगे पूरे मामले को लेकर के?
ये जो मामला है ये इतवार का मामला है और जैसा कि अभी इन्होंने बताया कि जो शर्मनाक घटना है ये शर्म से भी नीचे अगर कोई बात है तो ऐसी घटना है कि क्षेत्र में पूरे का पूरा जो क्षेत्र है मेरा जो गांव कपूरी है इसी कपूरी गांव के ये तीनों लड़के रहने वाले थे और उन्होंने इस दस साल की बच्ची के साथ में जो घटनाक्रम किया है इससे पूरा क्षेत्र ही सदमे में है कि कहीं न कहीं पे क्यों क्योंकि सबके घरों में छोटी छोटी बच्चियां हैं।
जी। हम्म हम्म। जी। जी।
अब उनको लगता है कि ये पहली जो घटना हुई क्योंकि हर हर चीज़ की शुरुआत एक से होती है। आज ये हो गई तो आगे भी कुछ न कुछ होगा ऐसा।
जी।
तो मैं तो प्रशासन से हाथ जोड़ के प्रशासन जो है उससे हाथ जोड़ के एक ही चीज़ की मांग करता हूँ कि ऐसे लोगों को जो ये हरकतें करते हैं जो छोटी छोटी बच्चियों के साथ में इस तरीके की जो वारदात को अंजाम देते हैं तो कम से कम इन लोगों को फांसी तो होनी चाहिए।
जी।
मैं तो इनकी फांसी की मांग करता हूँ
हम्म हम्म।
ताकि
ताकि क्षेत्र में आगे ऐसी घटनाओं का अंजाम ना मिले। क्यों? क्योंकि कब तक हम अपने बच्चों को बच्चे को स्कूल भी जाना होता है बच्चे को अपने परिवार में और भी कहीं जाना जाना होता है हर बच्चे को कहीं ना कहीं पे घर से थोड़ा बाहर खेलने के लिए भी घर वाले नहीं जाने देंगे।
जी। जी।
क्योंकि ये जो घटना है ना ये मेरे अपने मेरे अपने खेत की घटना है।
जी।
मेरे घर से और जो ये घटना हुई है उसकी दूरी मात्र पचास मीटर की दूरी है साहब।
जी।
पचास मीटर की दूरी पे और ये दरिंदे इनकी हिम्मत देखिए आप। इन लोगों की आप हिम्मत देखिए कि मेरे घर के पास मेरा चाहे किसी का किसी के ये तो घर के अंदर घुसने वाली बात हो गई है कि ये घर के अंदर तक घुस गए हैं। तो ऐसे लोगों को कड़ी से कड़ी सजा मिलनी चाहिए ताकि ऐसे अपराधों को आगे बढ़ावा ना मिले। जी।
जी बिल्कुल तो अब तो शायद तीनों जो दोषी हैं वो पकड़े जा चुके होंगे।
जी एक को तो यहीं पे पकड़ लिया था और मौके पे पकड़ा गया था और जो दो दोषी हैं दोनों को पकड़ लिया गया।
मौके पे ही
इसके लिए भी मैं पुलिस प्रशासन सीआईए स्टाफ गोविंद सिंह जी रामनाथ एसएचओ साहब और जमाल खान डीएसपी साहब का शुक्रिया करता हूं कि उन्होंने बड़ी ही गति से जो आरोपी यहाँ से फरार हो गए थे
जी।
उनको तुरंत काबू कर लिया।
उनको तुरंत प्रभाव से दो घंटे में उनको हिरासत में ले लिया। तो डिपार्टमेंट का भी मैं हाथ जोड़ के शुक्रिया करता हूं और इसी तरीके से जो पुलिस प्रशासन है वो हमारा साथ देगा तो कुछ वो करेंगे कुछ हम मदद करेंगे, इससे इन घटनाओं को रोका जा सकता है। तो हर आदमी को ये ज़रूर है कि अपने बच्चों का ध्यान रखें, सुरक्षा करना हमारा काम है, हम अपने बच्चों की सुरक्षा का बीड़ा उठाएं कि हमें अपने बच्चों को कहीं जाने नहीं देना और इन दरिंदों को फिर से कहूँगा कम से कम फांसी की सज़ा सुनाई जाए।
जी। जी बिल
इन जो लड़कों की एज है ये लगभग 24 से 25 साल है, जिनमें दो लड़के शादीशुदा हैं, एक लड़का अनमेरिड है, बाल बच्चे वाले हैं ये, और उसके बावजूद भी इन्होंने इस घटना को अंजाम दिया है।
हम्म।
ये शर्मसार करने वाली घटना है। पूरा गांव सदमे में है, क्षेत्र सदमे में है, हर माँ बाप सदमे में आ गया है, क्योंकि बच्चे जब स्कूल जाते हैं तो उनके वापसी आने तक, जब वापस नहीं आएंगे बच्चे तब तक परिवार इतना टेंशन में रहेगा कहीं हमारा बच्चा किसी वारदात का शिकार ना हो जाए।
हम्म। जी। जी।
तो इन लोगों के खिलाफ कड़े से कड़ी कार्रवाई करनी चाहिए।
हम्म हम्म, बिल्कुल।
जी
तो गांव के अंदर तो एक डर का माहौल भी बना हो, कल कहीं किसी और के बच्चे के साथ ना हो जाए।
बिल्कुल बना हाँ बिल्कुल बना है जी, इनको शर्म आनी चाहिए।
हम्म।
ये दो लड़के, एक जो बच्चा है अपराधी मैन है, उसको एक लड़का है एक लड़की है, इसको खुद से खुद शर्म आनी चाहिए थी।
हम्म। हम्म। जी।
हम तो इस इस सदमे में है कि हम क्या मुंह दिखाएं, पड़ोसी गांव में हमारी बदनामी हो रही है।
जी।
तो ये तो बहुत ही शर्मनाक घटना है सर।
हम्म।
हम तो यही मांग करते हैं कि इनकी फांसी से कम से सजा ही नहीं हो।
बिल्कुल बिल्कुल। आपके इलाके में इतनी शर्मनाक घटना हो जाती है तो इसको लेकर क्या मानसिकता क्या रही होगी?
देखिए, मेरा गांव कपूरी है, मैं सुबे सिंह चौहान गांव कपूरी से बोल रहा हूँ।
हम्म हम्म। जी।
हमारे घर के बिल्कुल नज़दीक जो दो दिन पहले जो घटना, शर्मनाक जो घटना घटित हुई है, उसके लिए हमारा पूरा गांव इस चीज़ को सदमे में भी है और शर्मिंदा भी है।
हम्म हम्म। जी।
और किसी के पास इस चीज़ का कोई जवाब नहीं है। शुक्रिया भगवान का कि मौके के ऊपर एक जो आरोपी था वो मौके के ऊपर हमें मिल गया।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
मिलने की वजह से जो दो और फरार हो गए थे वो दोनों को भी पुलिस ने बरामद कर लिया है।
हम्म हम्म।
इन तीनों आरोपियों को प्रशासन से हाथ जोड़ के हमारी यही उम्मीद है कि कड़ी से कड़ी सज़ा दी जाए।
क्या कहानी हुई, कैसे क्या हुआ?
कैसे हुई जी, वो वो आई थी पढ़ने आती थी यहाँ स्कूल में, तो
हम्म हम्म।
पड़ोस के पड़ोस के पड़ोस
कल की छुट्टी थी उस
हम्म हम्म।
की
संडे की, तो वो आई थी दुकान में, दुकान से कुछ सामान लेके और वो वापस जा रही थी और उनके लड़का मिल गया, वहाँ खड़ा था मोटरसाइकिल लेके, तो उसको सिरसू में उठा ले गया।
जी। हम्म हम्म। जी। हम्म।
उसने आए दुआई मचाई तो हमारे सारा परिवार भाग के उसको छुटा ले।
जी। हम्म हम्म।
वो चलता चलता गुडलिए गुडलिए सिरसू में रोड के पास चला गया।
हम्म।
बड़ी मुश्किल से हमने चौगरदू से घेर के ने और जब वो पकड़ा, वो फिर पुलिस से पास फ़ोन किया।
हम्म हम्म। जी।
तो ऐसी घटना कभी भी नहीं होनी चाहिए। उस जो जिसने घटना करी है उसको कड़ी से कड़ी सज़ा मिलनी चाहिए।
जी।
से हम सिर्फ यही कहना चाहेंगे जो उन्होंने किया है उनको कड़ी से कड़ी सज़ा मिलनी चाहिए।
हम्म हम्म। जी।
वो तो छोटी सी बच्ची थी, कल हम भी हैं, हमारे साथ भी ऐसी घटना हो सकती है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
बाहर से कोई आती है उसके साथ भी ऐसी कोई घटना हो सकती है।
हम्म हम्म।
तो हमारा सिर्फ यही कहना है कि उनको कड़ी से कड़ी सज़ा मिलनी चाहिए।
बिल्कुल। माँ जी क्या कहेंगे?
आगे ऐसी।
भाई हम तो हमारे खेत में ऐसो काम नहीं होना भाई अच्छी छोटी लड़की थी, यो काम अच्छा नहीं होया और बहुत छोटी सी बच्ची के साथ होया सो अन्याय होया है, अच्छी बात नहीं हुई।
हम्म हम्म। हम्म।
बिल्कुल। आप देख सकते हैं जो घटना है उसको आप समझ ही सकते हैं किस प्रकार की घटना हुई होगी। और इलाके के जो लोग हैं, मैं बार बार आपको बता रहा हूं कि कितने स्तब्ध हैं और बच्ची, इतनी छोटी सी बच्ची के साथ ऐसी हरकतें दरिंदे ही कर सकते हैं और इनके अलावा शायद ही कोई कर पाए। तो ऐसे व्यक्ति को आप शायद राक्षस से कम तो कुछ कह नहीं पाएंगे। लेकिन अभी सारा का सारा जो विषय है वो जांच का विषय बना हुआ है। अभी पुलिस ने उनको गिरफ्तार कर लिया है और आगे अब जो कार्रवाई होगी <clears throat> वो भी लगातार अपडेट होती रहेगी। लेकिन ऐसी जो हरकतें हैं उनसे अपने बच्चों को ज़रूर कम से कम बचा करके रखें और इलाके के अंदर ऐसी हरकतें ना हो, ये भी आप लोग सुनिश्चित कर सकते हैं कि अपने बच्चों की सुरक्षा आप कैसे करेंगे। ये सबसे बड़ी जिम्मेवारी अब आप लोगों की हो गई है, क्योंकि ये हरकतें अब आम हो चुकी हैं। नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।